परमात्मा को छोड़ दो, प्रकृति भी हमारी शक्लें देख के हैरान रहती है कि ऐसा तो नहीं पैदा करा था, ये कलाकारी तुमने की कैसे? पैदा तो तुम्हें ठीक ही ठाक किया था, ऐसे कैसे हो गए? ऐसे ही हो गए। पेड़ है, पक्षी है, सड़क पर कुत्ते भी हैं। इतना दर्द कहीं दिखाई देता है जितना इंसान के चेहरे पर है? कहीं दिखाई देता है? जानवर मर भी रहा होता है, कट भी रहा होता है, तो भी इंसान से बेहतर हालत में होता है। और वो किसी दूसरे जानवर के पास जाए कि मौसी दर्द बहुत है, तो दूसरा जानवर उसे जरा भी घास नहीं डालेगा, कहे चल हट, मस्त मौसम है, बारिश हो रही है, चरने दे। एक दर्द होना चाहिए आदमी को, आदमी होने का दर्द। वो दर्द हमें पता चलता नहीं, उसको वियोग कहते हैं। अधपकी चेतना का दर्द, अजन्मे, आधे जन्मे होने का दर्द, वो दर्द हमें नहीं पता चलता। बाकी सब दर्द हमको है। मुक्त होने के लिए पैदा हुए थे, बंधे बंधे जिए जा रहे हैं, ये एक दर्द होना चाहिए बस, वो दर्द नहीं है। हम ऐसे उथले हैं कि हमारे सुख तो सुख, दुखों में भी गहराई नहीं है, हमारे दर्द भी सच्चे नहीं है। ये सुनने में थोड़ा विचित्र लगेगा, पर रोता हुआ कोई व्यक्ति ऐसा नहीं होता जिसे पाँच मिनट में हंसाया ना जा सकता हो। हमारे आंसुओं में भी कोई सातत्य नहीं होता। जिन्होंने ये बात जान ली, अब वो दुनिया को और दुनिया वालों के दुख को गंभीरता से कैसे लें? बोलो। कोई रो रहा है, हाय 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 हाय, पाँच लाख का नुकसान हो गया, उसे दस लाख का चेक दिखा दो। कहाँ गए आंसू? दस लाख में नहीं मान रहा, बीस का दिखा दो। और सुनने में विचित्र लगेगा, शायद विरोध और इनकार करना चाहोगे, पर कोई रो रहा है, हाय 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 हाय, पत्नी मर गई, उसको तत्काल किसी सौंदर्य लक्ष्मी के दर्शन करा दो कि ये आपसे विवाह करने को तैयार हैं इसी वक्त, आंसू थम जाएंगे। नहीं थम रहे आंसू, और खूबसूरत और ज्यादा उत्तेजक कामिनी ले आओ, आंसू थम जाएंगे। अभी भी नहीं थम रहे, और कोई ले आओ जो और ज्यादा उत्तेजक हो, और ज्यादा मनोरंजक हो, और ज्यादा मनभावन हो, आंसू थम जाएंगे। क्योंकि खेल तो पदार्थ का ही है ना। आंसुओं में भी कहाँ सच्चाई है, कैसे उन्हें गंभीरता से ले रहे हो, क्यों उन्हें इतना महत्व दे रहे हो कि किसी के सामने प्रकट भी करना है। पर अगर ज़रूरत लगे ही प्रकट करने की, तो मैंने कहा किसी ऐसे के सामने प्रकट करना जो तुम्हारे आंसुओं को बहुत महत्व न दे, जो तुम्हारे आंसुओं को सच्चा न ठहरा दे। जो दुख को सच्चा मान रहा है, याद रखना, वो फिर सुख को भी सच्चा मानेगा। जिसे दुख बहुत बुरा लग रहा है, वो फिर सुख की और प्रसन्नता की ओर दौड़ेगा। और सुख और प्रसन्नता अपने आप में बहुत बड़ा बंधन है। जितने लोग दुखवादी हैं वो वास्तव में हैं पदार्थवादी ही। जो बार बार कहे, बार बार कहे कि बड़ा दुख है, बड़ा दुख है, वो वास्तव में यही कह रहा है कि संसार से सुख चाहिए था, वो नहीं मिल रहा है। आध्यात्मिक मन ये नहीं कहता ये संसार से सुख चाहिए था। उसे जब दुख होता है तो वो दुख और सुख दोनों को त्यागता है एक साथ। वो दुख से भागकर सुख की ओर नहीं जाता, वो दुख और सुख दोनों का ओछापन एक साथ देखता है और दोनों से आगे बढ़ता है। दुख सबको आते हैं, पर ये दो तरह के प्रतिकार होते हैं दुख के, उनका अंतर समझ लीजिएगा। साधारण संसारी क्या प्रतिक्रिया देता है दुख को? दुख आया तो सुख की ओर भागेगा, दुख का निरोध करेगा सुख की ओर बढ़ के। और जो समझदार है, जो वास्तव में दुख से मुक्त ही होना चाहता है, वो कहता है ये दुख और सुख दोनों खेल इसी जगत के हैं, इसमें लिप्त रहूंगा तो ये दोनों ही मिलेंगे, वो दोनों एक ही वस्तु के नाम है, मैं इन दोनों को ही महत्व नहीं दे सकता। रखा क्या है? जब दुनिया में ही कुछ नहीं रखा तो दुनिया से मिले दुख में क्या रखा हो सकता है? जब दुनिया में ही कुछ नहीं मिला रखा तो दुनिया से मिले सुख में क्या रखा हो सकता है?